नमस्कार मित्रों, हम आचार्य Dharmendra guruji आप सभी का प्यार और ज्योतिषी में स्वागत करते हैं। बहुत दिनों के बाद मैं आज आपको दूध से रिलेटेड मैं आपको बता रहा हूँ टोटका कि दूध एक ऐसा चीज़ है, जब बच्चे जन्म लेते हैं तो सबसे पहले माँ का दूध ही उन्हें दिया जाता है। दूध से ही प्यार बनता है, दूध से ही उनके जीवन में जीवनदायिनी मिलता है। माँ एक ऐसा शब्द होता है जिसे माँ ने ही मर्द को जन्म देता है। तो आज मैं जिसने माँ का कदर किया उसका सब दिन कल्याण हुआ है। आज मैं दूध का प्रयोग में बता रहा हूँ कि दूध कितना महत्वपूर्ण है। एक मिट्टी का बर्तन लेना है, मिट्टी के बर्तन में क्या करना है, आपको कच्चा दूध डालना है। और कच्चा दूध डालने डालने के बाद आपको क्या करना है, अपना फेस को देखना है, अपना चेहरा को देखना। चेहरा को देखते समय तिल क्या करना, अपना उसी चेहरे पर क्या करना है, फेस पर तिल गिराना है, पूरा फेस पर तिल गिराना है, तिल गिरा गिराना है पूरा। इसके बाद अपना रिंग फिंगर को क्या करना है, जहां आपका लिप्स पड़े वहां लिप्स पर क्या करना है, रिंग फिंगर डालना है। रिंग फिंगर डाल करके इसको क्या करना है, आपको पश्चिम और उत्तर कोना में आपको अपना ही बेडरूम में क्या करना है, रख देना है। ऐसा करने मात्र से ये काम आप सोमवार को रात्रि काल में कीजिएगा और सुबह जो है आपको क्या करना है, मंगलवार के दिन इसको फिर से अपना शकल देखना है। शकल देखने के बाद आपको देखिए, ध्यान से देखिए क्या करना है। आपको करना यह है कि फिर से अपना शकल देख करके इसको क्या करना है, किसी मीठी वस्तु के साथ आपको कुत्तों को क्या करना है, इसे पिला देना है या खिला देना है। ऐसा करने मात्र से तो आपके जीवन में जो शनि और Mangal के दशा चल रहे थे वो शनि और Mangal का दशा ठीक होगा और आपके प्रेम जीवन में बिल्कुल ही एक होगा। देखिए, प्रेम तभी अलग होता है जब शनि और Mangal का एक घर में वास होता है। पति पत्नी तभी अलग होता है जब शनि Mangal का एक घर में वास होता है। प्रेमी प्रेमिका तभी अलग होता है जब यानी कि Mangal शनि का संसर्ग एक साथ होता है। तो आज Mangal और शनि के संसर्ग को मैंने खत्म करने का, उसकी उप-, उसकी दशा को कम करने का मैंने ये उपाय दूध वाला बताया। अगर यदि मंगलवार के दिन अगर उस दूध में किसी तरह का गंध ना हो, किसी तरह का गंदापन ना हो, तो सोच लिए व्यवस्था बहुत अच्छा। अगर किसी तरह का प्रॉब्लम हो तो व्यवस्था बहुत खराब है।
तो आपको तुरंत इस नंबर पे कॉल करना है। मेरा नंबर है nine five four seven two three eight seven four six. Video को स्किप करके मत देखिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। जब भी मेरा नोटिफिकेशन आपका यूट्यूब पर जाए, आपके मोबाइल में जाए नोटिफिकेशन, आप वीडियो को अवश्य देखें, नोटिफिकेशन चेक करें और वीडियो को देखें। ना जाने किस दिन आपका उपाय और आपका कल्याण होगा, ये कहना मुश्किल है। तो शनि Mangal ko thik karne के लिए आज मैंने दूध का प्रयोग बताया, इसका आप उपयोग कीजिए और अपने जीवन में शनि Mangal ko thik कीजिए। अगर मेरे चैनल में नया है तो सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अच्छा लगे तो लाइक करें। जय माँ काली, आप सभी का मनोकामना पूर्ण हो। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।